हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और थोड़े सरप्राइज भी होंगे, क्योंकि जो notification SSC ने दिया है उसमें आपको कुछ pattern चेंज मिला है और जो कि एक्सपेक्टेड नहीं था SSC से, ठीक है। और ये जो चेंज आया ये कोई छोटा मोटा चेंज नहीं, अच्छा खासा चेंज हुआ है और जिससे कुछ बच्चों की लाइफ भी चेंज हो सकती है, ठीक है। क्योंकि जहाँ पैट जो पहले जो pattern था वो थोड़ा इजी था, अगर हम जो अभी रिसेंट अपडेट्स जो हुए हैं, चेंज हुए हैं जो pattern में, उसकी कंपैरिजन में अगर बात करते हैं तो पहले वाला थोड़ा इजी था, ठीक है। लेकिन अभी जो आया है वो टोटली चेंज है और थोड़ा टफ हो गया है, ठीक है। तो हम वहीं video में इस बात करने जा रहे हैं कि वो pattern जो चेंज हुआ है वो क्या हुआ है, what are the changes in new SSC CGL pattern, ठीक है। और डिटेल बात करेंगे कि पहले क्या था और अब क्या है। और हम इस video में हम प्रीवियस ईयर का जो notification आया था SSC का, हम वो भी लेके आए हैं, उसका भी कटआउट लेके आए हैं, तो वो भी हम आपको दिखाएंगे पहले pattern क्या था, अब क्या हो गया है, ठीक है। So before starting this video please subscribe my channel, ताकि मैं कोई भी ऐसे notification अपडेट डालूं तो वो आपको मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ये हम ओल्ड pattern देख रहे हैं, ये 2021 वाला जो SSC CGL का notification था उसमें ये था कि टायर जो होता था, tier1 2 3 में पेपर होता था, 3 मतलब पार्ट में पेपर होता था, ठीक है। फर्स्ट पार्ट जो कि आपका था जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है। इसमें सभी के 25-25 क्वेश्चन होते थे और हर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन का 2 नंबर का मार्क्स होता था। टोटल मिला के 200 मार्क्स का पेपर होता था और 100 क्वेश्चन होते थे, जिनको करने के लिए आपके पास 1 घंटा मिलता था, 1 आवर, ठीक है। आपको 60 मिनट में 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते थे, ठीक। ये tier1 का बात हो गया। tier2 में क्या होता था, आपका पेपर 1 होता था क्वांटिटेटिव एबिलिटी का, ठीक है। 100 मार्क्स, 100 क्वेश्चन होते थे 200 नंबर के, ठीक है। 2 आवर का टाइम मिलता था, ठीक। अब पेपर 2 की बात करें तो उसमें इंग्लिश होता था और वो भी आपके 200 क्वेश्चन होते थे 200 नंबर के, ठीक। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं स्टैटिक्स वाले में, ठीक, तो स्टैटिक्स वाले जो होते हैं, जैसे जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर जो होते थे उनके लिए 100 मार्क्स का क्वेश्चन होते थे, 100 क्वेश्चन और 200 मार्क्स के होते थे, ठीक, एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का। ऐसे ही जो आपका जो ऑडिट असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर या फिर असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर होते थे उनके लिए 100 क्वेश्चन होते थे और 200 नंबर के होते थे, ठीक है। और जो tier3 होता था वो होता था आपका पेन और paper mode. tier1 tier2 online होते थे, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होते थे, होते थे और जो टायर थ्री है वो आपका होता है ऑफलाइन, ठीक है, जिसमें आपके डिस्क्रिप्टिव पेपर इन इंग्लिश और हिंदी, राइटिंग इसमें देखी जाती थी कि आपकी राइटिंग कि आप ऐसे कैसे लिखते हो, आप प्रिसाइज राइटिंग कैसे लिखते हो, लेटर कैसे लिखते हो, तो वो सब इसमें यहाँ होता था। और ये 100 मार्क्स का पेपर होता था, ठीक है, और इसको लिए आपको मिलते थे एक घंटे, ठीक। ये हो गई, यहाँ पे बात हो गई, हम बात कर रहे थे पुराने पैटर्न की। अब हम बात करते हैं जो न्यू पैटर्न आया है इस साल, उसका क्या है, उसका ये है, ठीक है, कि उसमें क्या है कि tier1 जो है वो तो आपका जो है एकदम पुराने जैसा है, ठीक है, कि आपके पास चार पार्ट होंगे, क्वांटिटेटिव वाला, रीजनिंग वाला, इंग्लिश और आपका जनरल अवेयरनेस, ठीक है। उसमें आपके जो होंगे पच्चीस, पच्चीस, पच्चीस क्वेश्चन होंगे चारों पार्ट के, यानी कि 100 क्वेश्चन हो गए और 200 नंबर का पेपर होगा। और इसमें आपकी जो टाइम मिलेगा वो एक घंटे में। tier1 में कोई छेड़खानी नहीं करेगी, tier1 सेम रखा गया है। tier2 जो है उसमें चेंजेस क्या आए हैं वो हम आपको, जहाँ पहले होता था सिर्फ आपका होता था कि क्वांटिटेटिव होता था, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं मैथमेटिक्स, और होता था एक इंग्लिश, ठीक है, दो पेपर होते थे। लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्या कर रखा है, इन्होंने पेपर वन में अगर आप देखें, ठीक, तो ये tier2 की बात कर रहा हूँ, tier2 में जो पेपर वन है, ठीक है, इसमें इन्होंने दो सेक्शन बना रखे हैं, सेशन वन एंड सेशन टू, ठीक। और सेशन वन जो है वो आपका दो घंटे पंद्रह मिनट का होगा, सेशन टू जो होगा वो आपका होगा पंद्रह मिनट का। अब सेशन वन में भी इन्होंने क्या कर रखा है, सेशन सेक्शन वन में मॉड्यूल वन में मैथमेटिकल एबिलिटी, ठीक है, यानी कि मैथमेटिक्स, और मॉड्यूल टू में आएगी आपको रीजनिंग, ठीक है, जो कि पहले नहीं थी। रीजनिंग पहले, ये जो पार्ट है रीजनिंग वाला, ये पहले था ही नहीं इसमें, ठीक है, लेकिन इसमें इस बार ऐड कर दिया गया है, ठीक। और जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो थर्टी थर्टी क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, ठीक है। इसको करने के लिए आपको ईच सेक्शन को करने के लिए आपके पास एक घंटा टाइम मिलेगा, ठीक। अगर हम बात करते हैं सेक्शन टू में, ठीक है, तो इसमें आपकी क्या है, मॉड्यूल वन में आपकी क्या है, इंग्लिश है, और मॉड्यूल टू में जनरल अवेयरनेस। इसमें भी जनरल अवेयरनेस जो थी वो पहले नहीं थी, लेकिन अब इसमें डाल दी गई है, ठीक। तो यहाँ, यहाँ पे दो पार्ट जो हैं, रीजनिंग का और जनरल अवेयरनेस का, वो एक्स्ट्रा ऐड किए गए हैं। और उसके साथ ही साथ में जो सेक्शन थ्री है, ठीक है, मॉड्यूल वन, ठीक, कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल, ये आपको 20 क्वेश्चन जो है इसके डाले गए हैं यहाँ पे, और जिनको करने के लिए आपको मिलेगा पंद्रह मिनट मिलेगा, ठीक है। इस कर, इसको करने के लिए आपको पंद्रह मिनट मिलेंगे, ठीक, ठीक। और ये जो है ना, यहाँ बात ये कर रहे हैं, ये पेपर जो है मैंडेटरी तो है, लेकिन ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। इस ठीक, और लेकिन ये नहीं कि ये आप, आप इसको छोड़ नहीं सकते कि मैं ये पेपर नहीं दूँगा तभी मेरा हो जाएगा, नहीं, ठीक। और यहाँ पे ये जो है ये क्वालिफाइंग है।
और अब हम बात करते हैं सेशन टू की, ठीक है, जो कि पंद्रह मिनट का है और ये है data entry speed test module, D E S T इसको भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या होगा कि आपको दो हज़ार कीज का एक पैराग्राफ दिया जाएगा और उसमें आपको पंद्रह मिनट में ये करना होगा, ठीक है। तो ये भी आपका क्वालिफाइंग ही है, ठीक है, ये मैंडेटरी है लेकिन क्वालिफाइंग है, ठीक है। तो यहाँ पे इनको भी आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी, ठीक है। कंप्यूटर नॉलेज भी होनी चाहिए आपको और डाटा एंट्री भी, क्यों, ठीक है। और ये ये नहीं कि सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए या फिर ये सारी पोस्टों के लिए, ठीक है, आपको यहाँ पे ये देना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। ये वाला जो पेपर वन है ये तो सबको देना ही पड़ेगा, ठीक। ये वाला पोर्शन है ना वन वाला, ये देना ही पड़ेगा सबको। और ये कोई ये नहीं कि आप मॉड्यूल वन में अच्छा कर लो मॉड्यूल टू में ख़राब कर लो, यहाँ पे क्वालिफाइंग सारे हैं, ठीक है, सारे मॉड्यूल्स में आपको क्वालिफाई करना ही है, मिनिमम क्वालिफाई करना ही है, ठीक है। और मैक्सिमम आप जितना कर सको उतना अच्छा है, ठीक। अगर हम बात करते हैं पेपर टू और पेपर थ्री की, तो वो तो कहीं वो तो अप्रॉक्सीमेटली सेम ही रखे गए हैं उसके लिए, स्टैटिक्स वालों के लिए, जैसे प्रीवियस में भी था टायर टू में, और टायर थ्री ये जो पेपर थ्री है और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर और असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए ये सेम है। जो चेंज किए गए हैं वो पेपर वन में किए गए हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान दिए, क्योंकि अब ना पूरा पैटर्न चेंज हो गया और ये कहीं ना कहीं कुछ बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि इसको पहले बोलते थे कि भाई आपने पच्चीस नंबर का जीएस आता, आता था सिर्फ, ठीक है, टायर वन में, लेकिन अब यहाँ क्या किया गया है कि पच्चीस नंबर का पच्चीस क्वेश्चन इसमें टायर टू में भी डाल दिए गए हैं जीए के, ठीक है, और इसमें बीस क्वेश्चन डाले गए हैं कंप्यूटर नॉलेज के, ठीक, और रीजनिंग के भी तीस क्वेश्चन डाले गए हैं। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा टफ बना देता है, अगर अब आपका जो सिलेक्शन है या फिर जो एग्जाम है वो थोड़ा टफ हो जाएगा, ठीक। तो इस पर ध्यान दीजिएगा, ठीक। तो यही मुझे इस वीडियो में बताना था कि ये जो आपकी वीडियो पैटर्न पुराना क्या था और न्यू क्या है, और मैंने आपको दोनों तरीके से बता दिए हैं। ये जो बताया है, जो न्यू पैटर्न बताया है, ये मैंने जो इस साल का जो notification आया उससे उससे लिया है, और जो पिछले वाला था ओल्ड वाला वो मैंने 2021 के जो notification आया था उससे लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपके पास कोई एडवाइस हो तो आप मुझे वहाँ कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक किया है तो please hit a like button और प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, ताकि आपको कोई भी जॉब notification आए तो उसका अपडेट मिलता रहे, ठीक है। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, नीचे दिया गया जो बेल आइकन है और जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करना है, ठीक। Thank you so much.